हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel A N success point में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जीके के मोस्ट इम्पोर्टेंट 20 क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज के वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सिलिकॉन वैली अमेरिका के किस राज्य में है? तो सिलिकॉन वैली अमेरिका के उत्तरी कैलिफोर्निया राज्य में स्थित है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, उत्तरी कैलिफोर्निया राज्य में स्थित है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला है हमारा, निम्न में से कौन नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक था? तो फ्रेंड्स, नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कुमार गुप्त थे। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, कुमार गुप्त थे नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, किस वेद में गद्य और पद दोनों का प्रयोग हुआ? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, यजुर्वेद में गद्य और पद दोनों का प्रयोग हुआ। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। और फ्रेंड्स बता दें आपसे, हमारी संस्कृति में वेदों को ही ईश्वर की वाणी माना जाता है, ईश्वर की वाणी माना जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार कब हुआ था? तो फ्रेंड्स, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार 1490 में हुआ था। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, 1490 में प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ था। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कारक कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कारक जोहान्स गुटेनबर्ग थे। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, जोहान्स गुटेनबर्ग। और आपको पता ही चल गया होगा कब किए थे, तो 1490 में किए थे। और किसने किया था? तो जोहान्स गुटेनबर्ग ने किया था। इसका हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, एक स्वस्थ हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो फ्रेंड्स, एक स्वस्थ हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, बहत्तर बार धड़कता है एक स्वस्थ हृदय एक मिनट में। याद रखिएगा, हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में है? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात वेनेजुएला देश में है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, वेनेजुएला देश में स्थित है सबसे ऊंचा जलप्रपात। हमारा ऑप्शन बी सही है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला है हमारा, ऋग्वेद में मंडलों की संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स, ऋग्वेद में मंडलों की संख्या दस है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, ऋग्वेद में मंडलों की संख्या दस है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, मध्य रात्रि के सूर्य का देश किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स, मध्य रात्रि के सूर्य का देश नॉर्वे देश को कहा जाता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, नॉर्वे देश को मध्य रात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है हमारा, भारत की राष्ट्रीय मिठाई क्या है? तो फ्रेंड्स भारत की राष्ट्रीय मिठाई जलेबी है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, जलेबी भारत की राष्ट्रीय मिठाई है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश राज्य से राज्यसभा में कितने सदस्य नियुक्त किए जा सकते हैं? तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश राज्य से राज्यसभा में इकतीस सदस्य नियुक्त किए जा सकते हैं। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, इकतीस। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, ग्यारह जुलाई को। और इसकी बात करें इसकी शुरुआत की, तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में की गई थी और ग्यारह जुलाई के दिन मनाया जाता है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो फ्रेंड्स लोकसभा में किसी भी विधेयक को धन विधेयक के रूप में अध्यक्ष प्रमाणित करता है, यानी लोकसभा के अध्यक्ष प्रमाणित करता है। और बता दें अभी लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला हैं और कौन प्रमाणित करता है? तो अध्यक्ष करता है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, किन्हें अफ्रीकी गांधी के नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स नेल्सन मंडेला को अफ्रीकी गांधी के नाम से जाना जाता है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, नेल्सन मंडेला। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भाषा के आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य कौन था? तो फ्रेंड्स भाषा के आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश था। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, आंध्र प्रदेश राज्य था। और बता दें फ्रेंड्स कि आंध्र प्रदेश राज्य ये एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को गठन हो गया था, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को। हमारा ऑप्शन इसका ए सही है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो फ्रेंड्स भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, एफिल टावर कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स एफिल टावर पेरिस शहर में स्थित है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, पेरिस शहर में स्थित है एफिल टावर। और बता दें फ्रेंड्स कि पेरिस शहर फ्रांस की राजधानी है, फ्रांस की राजधानी पेरिस है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, ऑरेंज बुक किस देश की सरकार का अधिकृत रिपोर्ट है? तो फ्रेंड्स ऑरेंज बुक नीदरलैंड देश की सरकार की अधिकृत रिपोर्ट है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, नीदरलैंड देश होगा। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, स्वर्ण मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स स्वर्ण मंदिर अमृतसर में स्थित है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, अमृतसर में स्वर्ण मंदिर स्थित है। और अमृतसर पंजाब राज्य में स्थित है, भारत के पंजाब राज्य में स्थित है अमृतसर, और वहीं पे स्वर्ण मंदिर है।
हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, विश्व श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स विश्व श्रमिक दिवस एक मई को मनाया जाता है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। एक मई को विश्व श्रमिक दिवस मनाया जाता है और इसकी शुरुआत एक मई अठारह सौ छियासी ईस्वी में की गई थी। एक मई अठारह सौ छियासी ईस्वी में विश्व श्रमिक दिवस की शुरुआत की गई थी। हमारा ऑप्शन ए सही है। तो फ्रेंड्स आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे YouTube channel A N success point को सब्सक्राइब करना ना भूलें।